आप सभी को नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि सामग्री वितरण केंद्र में आप सबको कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, कौन-कौन से चीज़ों को विशेष रूप से ध्यान में रखना चाहिए। आप सामग्री वितरण केंद्र पर निर्धारित समय के काफ़ी पहले पहुंच जाएंगे। अभी तक आपको ये नहीं पता है कि आपको किस मतदान केंद्र में पीठासीन अधिकारी नियुक्त किया गया है। वितरण केंद्र स्थल पर पहुंचते ही सबसे पहले आप डिकोडिंग लिस्ट से ये सुनिश्चित कर लें कि आपको किस मतदान केंद्र के लिए पीठासीन अधिकारी नियुक्त किया गया है। तत्पश्चात वितरण काउंटर पर आपके मतदान केंद्र से संबंधित काउंटर के प्रभारी से संपर्क करें और उनसे निर्वाचन सामग्रियां प्राप्त करें जो कि मतदान के दिवस आप उपयोग में लाएंगे। इन सामग्रियों को लेते समय विशेष रूप से आपको ध्यान देना होगा कि आपको आपके निर्वाचन क्षेत्र से संबंधित निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की सूची प्रारूप सात का अनिवार्य रूप से प्राप्त हो। दूसरी बात, आप जिस मतदान केंद्र के पीठासीन अधिकारी हैं उस मतदान केंद्र से संबंधित भाग की निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति भी आपको उपलब्ध कराई गई हो। उस निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति में अगर आपके भाग में कोई ऐसा वर्गीकृत सेवा मतदाता है तो उसके प्रॉक्सी वोटर की जानकारी सहित एक लिस्ट संलग्न रहेगी। वर्गीकृत सेवा मतदाता ऐसे मतदाता होते हैं जो सर्विस वोटर होते हुए भी डाक मतपत्र का उपयोग न करके अपने स्थापन्न व्यक्ति के माध्यम से मतदान केंद्र में ही ईवीएम पर वोट डालते हैं, जिसे हम प्रॉक्सी वोटर कहते हैं। ये सूची आपके पास उपलब्ध होनी चाहिए। अगर आपके भाग में कोई क्लासिफाइड सर्विस वोटर या वर्गीकृत सेवा मतदाता है, उस स्थिति में आपके मतदान केंद्र से संबंधित अनुपस्थित, स्थानांतरित या मृत मतदाताओं की सूची जो रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा प्रदाय की जाएगी वो आपको प्रदाय की गई है या नहीं की गई है, ये आप अनिवार्य रूप से देख लेंगे। सभी निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों और उनके निर्वाचन अभिकर्ता के नमूना हस्ताक्षर वाली प्रति भी आपको प्राप्त होनी चाहिए। ये महत्वपूर्ण सामग्रियां हैं। इसके अलावा अन्य बहुत सारी सामग्रियां हैं जिनको आपको प्राप्त करना होगा। उनकी पूरी लिस्ट आपको पीठासीन अधिकारी की अद्यतन पुस्तिका में प्राप्त हो जाएगी। आप उस पुस्तिका के अनुरूप बाकी सामग्रियों का ज़रूर से मिलान कर लेंगे।
अब हम आते हैं महत्वपूर्ण चीज़ ईवीएम के बारे में। ईवीएम प्राप्त करते समय आप ये ज़रूर तस्दीक कर लें कि ईवीएम के एड्रेस टैग में वही मतदान केंद्र लिखा हुआ है जिस मतदान केंद्र के लिए आपको पीठासीन अधिकारी नियुक्त किया गया है। उस एड्रेस टैग में जो कंट्रोल यूनिट का नंबर लिखा हुआ है या बैलेट यूनिट की स्थिति में बैलेट यूनिट का जो नंबर लिखा हुआ है या वीवीपैट की स्थिति में वीवीपैट का जो यूनिट आईडी नंबर लिखा हुआ है, वही यूनिट आईडी मशीन के पीछे बार कोड में, बार कोड से या बॉडी से उल्लिखित किया गया है या नहीं। दोनों नंबर सेम होने चाहिए, अन्यथा आप इसकी सूचना काउंटर प्रभारी को अनिवार्य रूप से देंगे। ये देख लेंगे कि कंट्रोल यूनिट और बैलेट यूनिट में पिंक पेपर सील स्थायी रूप से लगा हुआ है और किसी तरीके से क्षतिग्रस्त नहीं है। कंट्रोल यूनिट में लगे हुए पावर पैक की जांच कर लें। फिर कंट्रोल यूनिट को आप ऑन करें और ऑन करके ये सुनिश्चित करें कि उसमें बैटरी का स्टेटस क्या बता रहा है, उसका प्रतिशत कितना बता रहा है। प्रतिशत उसका हाई होना चाहिए और उसके पश्चात आप उसमें डिस्प्ले में ये देखेंगे कि सीयू का जो नंबर बता रहा है वो नंबर मशीन के पीछे लिखा हुआ है, से वही नंबर वहाँ पर शो हो रहा है या नहीं हो रहा है और से, सेम ही नंबर एड्रेस टैग में लिखा हुआ है या नहीं। अगर किसी तरह की विसंगति आती है तो इसकी सूचना आप रिटर्निंग ऑफिसर को देंगे। कंट्रोल यूनिट में जब आप ऑन करेंगे तो ये भी सुनिश्चित कर लेंगे कि उसमें अभ्यर्थियों की संख्या नोटा सहित उतनी ही दिखाई दे रही है जितनी कि आपको प्रारूप सात का निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की सूची में दिखाई दे रही है। प्रारूप का निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की सूची में चूंकि नोटा नहीं होता है, इसलिए उसमें कुल अभ्यर्थियों की संख्या जो कंट्रोल यूनिट में दिखाई दे रही है उससे एक कम संख्या होगी। अर्थात यदि प्रारूप सात का में कुल सात अभ्यर्थी दिखाई दे रहे हैं तो निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की जो संख्या है वो कंट्रोल यूनिट में आठ दिखाई देगी, क्योंकि नोटा भी मशीन के लिए एक अभ्यर्थी के रूप में मान्य होता है। कंट्रोल यूनिट में कैंडिडेट सेट सेक्शन और बैटरी सेक्शन पूरी तरह से एड्रेस टैग से रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा सील किया गया है या नहीं किया गया है, ये भी आप तस्दीक कर लेंगे। ये तस्दीक करने के बाद आप कंट्रोल यूनिट को के स्विच को ऑफ कर देंगे। किसी भी तरीके से आप वीवीपैट या कंट्रोल यूनिट को बैलेट यूनिट से कनेक्ट करके नहीं देखेंगे।
तत्पश्चात आप बैलेट यूनिट को चेक करेंगे। बैलेट यूनिट में ये सुनिश्चित कर लें कि उसमें जो बैलेट पेपर लगा हुआ है वो निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की सूची प्रारूप सात का के अनुरूप है या नहीं। अगर किसी तरह की विसंगति आती है तो उसकी सूचना आप तत्काल काउंटर प्रभारी को देंगे। अगर आपके मतदान केंद्र में एक से अधिक बैलेट यूनिट यूज़ किया जा रहा है, अर्थात नोटा सहित 16 से अधिक कैंडिडेट आपके निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव लड़ रहे हैं, उस केस में आपको एक से अधिक बैलेट यूनिट दिया जाएगा। आप ये सुनिश्चित कर लें कि बैलेट यूनिट में थंब व्हील जो है वो प्रथम बैलेट यूनिट में ज़ीरो वन में सेट हो और द्वितीय बैलेट यूनिट में ज़ीरो टू में सेट हो और इसी तरह से आगे ट्वेंटी फोर्थ बैलेट यूनिट यदि लगता है तो उसमें ट्वेंटी फोर में सेट हो। यदि एक ही बैलेट यूनिट आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें थंब व्हील जो है वो ज़ीरो वन में सेट रहेगा। मतपत्र जो लगाया गया है उसमें भी आप ये बात तस्दीक कर लेंगे कि वो सात का में उल्लिखित अनुसार ही सारे अभ्यर्थियों को उसमें दिखा रहा है, उनके फ़ोटो भी वैसे ही हैं, उनके चुनाव चिन्ह भी वैसे हैं, वो सारी चीज़ें, सारी प्रविष्टियाँ जो हैं वो सेम होनी चाहिए जो कि प्रारूप सात का में है। केवल नोटा का एक नया जो कॉलम है वो आपके बैलेट यूनिट में लगे हुए मतपत्र में जुड़ा हुआ रहेगा। यदि एक से बैलेट अधिक बैलेट यूनिट यूज़ की जा रही है तो आप ये सुनिश्चित करें कि प्रथम बैलेट यूनिट में क्रमांक एक से 16 तक के अभ्यर्थी और द्वितीय बैलेट यूनिट में 17 से आगे के अभ्यर्थी उसमें लगे हुए हों। जितने अभ्यर्थियों के लिए बैलेट पेपर लगाया गया है बैलेट यूनिट में, केवल उतने ही बटन अनमास्क्ड होने चाहिए, बाकी के जो बटन हैं वो मास्क्ड होने चाहिए। मास्किंग अनमास्किंग को आप ऐसे समझ सकते हैं कि जिसमें नीला रंग का बटन दिखाई दे रहा है बैलेट यूनिट में वो सारे अनमास्क्ड हैं और जिसमें सफ़ेद रंग दिखाई दे रहा है उनकी मास्किंग हुई है। जिनकी मास्किंग हुई है उसके सामने कोई भी अभ्यर्थी का नाम या कोई भी नोटा इत्यादि नहीं होना चाहिए। ये अवश्य रूप से आप सुनिश्चित कर लेंगे। वीवीपैट में आपको दो महत्वपूर्ण चीज़ों को ध्यान देना है। पहला, क्या उसमें रिटर्निंग ऑफिसर ने थर्मल पेपर रोल सेक्शन को एड्रेस टैग लगा करके सील किया है और एड्रेस टैग में जो यूनिट का आईडी लिखा है वही आईडी मशीन के पीछे बार कोड में प्रिंटेड है। दूसरा, वीवीपैट का जो पेपर रोल लॉक है वो नॉब हॉरिजॉन्टल स्थिति में है या नहीं। यदि वो हॉरिजॉन्टल स्थिति में नहीं है तो उसको आप हॉरिजॉन्टल स्थिति में कर देंगे। हॉरिजॉन्टल स्थिति का मतलब होता है कि थर्मल पेपर रोल को लॉक करना। थर्मल पेपर रोल ट्रांसपोर्टिंग के दौरान हमेशा लॉक कंडीशन में होना चाहिए, तो उसको कमीशनिंग के दौरान हम हॉरिजॉन्टल कंडीशन में करके दिए हैं। यदि किसी तरह की कोई अंतर उसमें दिखाई दे रहा है, विसंगति दिखाई दे रही है, तो आप उसको हॉरिजॉन्टल मोड में ला करके ही आगे की उसमें कार्रवाई करेंगे। ये भी सुनिश्चित कर लेंगे कि वीवीपैट में पावर पैक प्रॉपर इंस्टॉल किया गया है या नहीं किया गया है। पुनः मैं आपको दोहराना चाहूँगा कि किसी भी स्थिति में वितरण केंद्र में या मॉक पोल शुरू करने के पहले आप आपस में यूनिट्स को जोड़ करके नहीं देखेंगे और न ही जोड़ने के पश्चात ऑन करेंगे। पीठासीन अधिकारी की पुस्तिका में दिए गए अनुरूप पूरी सामग्रियाँ प्राप्त करने के पश्चात आप अपने मतदान केंद्र के लिए निर्धारित वाहन के लिए प्रस्थान करेंगे। निर्धारित वाहन से ही आप अपने मतदान केंद्र में पहुंचेंगे। मतदान केंद्र में पहुंचने के पश्चात control unit, ballot unit, VVPAT के आप या आपके द्वारा अधिकृत कोई मतदान अधिकारी ही प्रभारी अधिकारी होगा। अन्य किसी अधिकारी या सुरक्षा अधिकारी के कर्मियों के समक्ष आप वीवीपैट या किसी भी यूनिट्स को, ईवीएम्स को नहीं छोड़ेंगे और ये पूरी की पूरी आपकी कस्टडी में रहेगा। मेरे द्वारा आपको महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में बताई गई हैं। अतिरिक्त जानकारी के लिए आप अवश्य ही पीठासीन अधिकारी की पुस्तिका का अध्ययन करें। विस्तृत अध्ययन के पश्चात जो सामग्रियां आपको प्रदान की जानी है उसकी लिस्ट से मिलान करने के पश्चात आप ये सुनिश्चित कर लें कि आपको सारी सामग्रियां मतदान हेतु आवश्यक प्राप्त हो चुकी हैं। उसके पश्चात ही आप मतदान केंद्र के लिए रवानगी करेंगे। आशा करता हूं ये वीडियो आपको सहायक होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।